अज़ो एवरीवन जैश्री गनेश कैसे हैं आप सब लोग मैं बहुत अच्छी हूँ और आशा करती हूँ आप सब लोग भी बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे और आपकी लाइफ में जो भी सिच्वेशन चल रही है उसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल कर रह होंगे चले आज की रीडिंग देखते हैं आज की रीडिंग करंट एनरजी बताएगी आपके परसन के बारे में आपके परसन क्या सोच रहे हैं उनके मन में क्या चल रहा है उनकी दिल में क्या चल रहा है उनकी क्या फीलिंग से ये सारी बाते हम आज की रीडिंग में एक्टिव रीडिंग है तो कुछ बाते आपके साथ रिजॉनेट करेंगी और कुछ बाते रिजॉनेट नहीं करेंगी जो बाते रिजॉनेट करती है उन्हें एक्सेप्ट कीजिए जो नहीं करती उन्हें एक्सेप्ट मत कीजिए तो चले आज की रीडिंग शुरू करते हैं उनके मन में क्या चल रहा है उनके दिल में क्या चल रहा है उनके उनकी फीलिंग्स क्या है ए यूनिवर्स प्लीज मुझे गाइड कीजी प्लीज बताईए कि मेरे व्यूवर्स के परसन की करेंट एनरजी क्या है क्या गाइडन्स है जो आप देना चाहते हैं क्या मैसेज है जो आप बताना चाहते हैं हे एंजल्स प्लीज गायड कीजिए प्लीज बताए मेरे व्यूवर्स के परसन के करंट एनर्जी क्या है वो करंटली क्या सोच रहे हैं क्या फिल कर रहे हैं प्लीज बताएए देखिए आपकी जो परसन है और आपकी मुझे बहुत स्ट्रॉंग फ्रेंड्शिप लग रही है आप दोनों की जो पहचान है जो लव एफिर जो रिष्टा शुरू हुआ था वो एक पॉंडिंग पे शुरू हुआ था वो फ्रेंड्शिप पे शुरू हुआ था या फिर हो सकता है कि आप लोग किसी तरह की गेट टूगेदरिंग में या किसी तरह की पार्टी में एक दूसरे से मिले थे तब से आप लोग की पहचान हुई है तब से आप लोग एक दूसरे को लाइक करना शुरू किये थे और ये रिष्टा बना था या फिर हो सकता है कि आप दोनों एक्चल में एक दूसरे की जो कमपनी है वो बहुत एंजॉय करते हो जब आप दोनों साथ में रहते हो तो किसी और की जरुवत भी नहीं रहते आप दोनों के बीच में जो फ्रेंशिप है जो बॉंड है वो एकना जादा स्ट्रॉंग है कि आप लोग को किसी और के जरुवत रहते ही नहीं ये चीजे वो खुद भी जानते हैं और वो फिल भी करते हैं उनका दिल जब भी उनकी लाइफ में कुछ भी नई चीज होती है तो पहला परसन उनके दिमाग में जो आता है वो आप हो वो आप से ही बाते शेयर करना चाहते हैं और आपको बताना चाहते हैं क्यूंकि आप दोनों अलग जरूर हो गए हो पर जो फ्रेंशिप आप दोनों के बीच में क्रियेट हुई थी डेवलप हुई थी वो चीज वो फ्रेंशिप ये भूल नहीं पा रहे हैं और ये भूल भी नहीं सकते क्यूंकि ये उनके इमोशन से जुड़ी हुई है भले ही आप लोग रिश्टा आप दोनों का कैसा भी अप एंड डाउन चलता होगा पर जो फ्रेंशिप है वो बहुत स्ट्रॉंग है और ये चीज एकसेप्ट करते हैं वो मानते हैं और एक जो फ्रेंट होता है उसे वो मिस भी करते हैं वो चाहते हैं आप दोनों की बातचित हो जाए ताकि अगर रिश्टे के दौर पर नहीं तो कम से कम फ्रेंशिप के दौर पर शुरू हो जाए च्यूंकि वो आप जैसा फ्रेंट खोना नहीं चाते हैं उन्हें लगता है कि अगर आप उनके लाइफ से चले जाओ तो उनकी लाइफ का एक बहुत important हिस्सा चला जाएगा, घुम हो जाएगा, खो जाएगा, वो उस चीज को कभी fill up नहीं कर पाएंगे किसी और person से, किसी और चीज से, उन्हें ये भी लगता है कि आप बहुत ही wisdomful person हो, आप हर चीजों को बहु हमी उन में हैं, और वो ये चीज जानते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि वो थोड़े से immature है, थोड़े से नादान है, थोड़े से बच्चे टाइप है, पर वहीं पे आप एक mature और wisdomful person हो, आगर वो भले ही आपको मुझ से कभी कहे ना, क्योंकि उनकी जो immaturity है, immature जब हम person र हाई होती है, यही उनके साथ हो रहा है, उनकी एगो, उनकी नादाने इतनी जादा हाई है कि वो उनका दिल जानता है कि आप कितने जादा mature और wisdomful person हो, पर क्योंकि उनकी जो नादानी है, immaturity है और एगो है, वो ये चीज आपके सामने accept कर नहीं सकते, करना चाहते नहीं है, पर वो जानते हैं कि आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो किसी भी रिष्टे को बहुत ही अच्छे तरीके से समझदारे से handle कर सकते हो, वो बहुत सी कोशिशे कर रहे हैं कि वो किसी ना किसी third person के through आपसे बाचित कर पाए, वो हमेशा आपसे related जो भी information होती है, वो उनके पास रहती है, चाहे आप दोनों के रिष्टे का जो separation का gap है, वो कितना भी लंबा हो चुका हो, वो आज तक वो कोई भी ऐसी चीज छोड़ते नहीं हैं, जिससे वो आपकी आपसे related जो information है, आपके life में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, इस चीज के बारे में वो जान ना ले, इस मेंशा आप पे नजर रखना, आपकी life में क्या चल रहा है, इस चीज को जैदर करना बहुत जादा उनके लिए जरूरी है, क्योंकि वो ये भी उनके मन में चलता है कि आप ठीक तो हो, आप सही तो हो, आपके life में सही तो हो रहा है, अगर आपके life में कोई नया person आया भी है तो क्या वो person नया अच्छा है, सही है आपके लिए, ये सारी चीजे उनके मन में रहती है क्योंकि वो जानते हैं कि आप बहुत ज़्यादा अच्छे इंसान हो और आप बहुत अच्छे हो, कोई भी आपको खोना नहीं चाता, पर जब से उनसे ये चीजे हुई है, आप दो है, वो जानता है कि वो जो कमी हैं आपके ना होने की वो कभी भी फुल्फिल नहीं हो सकती और ये चीजे उन्हें कभी कभी बेचेंसी भी करती है, उन्हें लोग समझाते भी हैं, उन्हें उनकी जो क्यार करते हैं वो उन्हें बोलते भी है कि अब मुवान हो जाओ, अब आ decision पे कायम रहो पर ये चीजें उन्हें समझ नहीं आती क्योंकि जो दिल है दिल जब बेचेन होता है दिल जब आपको याद करता है तो उनके वश में कुछ नहीं रहता है वो अपने दिल के आगे बेबस होते हैं और वो कोशिश करते हैं कि जो भी कुछ हुआ उससे वो reverse कर सक के आपके साथ friendship निभा सके और ये भी हो सकता है कि वो अब नई सोच के साथ आपके तरफ कदम बढ़ाए हो सकता है कि वो इस पर ये कोशिश करे कि वो आप से एक नए perception के साथ मिले यहाँ पे opportunity दिखाए दे रही है इसलिए ये energies मुझे strongly read हो रही थी कि वो एक कदम बढ़ा चाहते हैं आपके तरफ वो एक एक chance ओर देना चाहते हैं इस रिष्टे को वो एक opportunity लेना चाहते हैं कि एक opportunity उन्हें मिल जाए कि आप उनसे बात कर लो इस बार वो आपके पास आएंगे और आप से जरूर से कहेंगे कि वो कोशिश करेंगे कि सब कुछ ठीक रहे और उनसे जो गलतियां हुई है वो गलतियां repeat ना हो क्योंकि वो जो आप से दूर रहे के जो पल उन्होंने बिताए हैं वो पल उनके बहुत मुश्किल से बिते हैं बहुत मुश्किल उन्हें फेस करनी पड़ रही है और वो बहुत उदास रहते हैं उनका कहीं किसी काम में बिलकुल बी मन नहीं लगता इस़ी लिए वो यही चाहेंगे कि वो एक बार आप से बात करें और आपको यह यकीन दिराए और आप उन्हें यह मोका दो कि एक बार उन्हें यह मोका दिया जाए कि वो अपनी गल्तियों को सुधारे और वो इस चीज को सचे दिल से पूरा भी करना चाहते हैं कि उनसे अब कोई भी गलती ना हो देखे वो बहुत जादा हड़बड़ी में होंगे वो बहुत जादा इंपेशन्ट होंगे वो इस बार जब आपके पास आएंगे तो वो रोते हुए आएंगे और वो बहुत पेंफुल सिचुएशन में और वो आपके पीछे पड़े रहेंगे वो आपको सांस तक नहीं लेने देंगे वो आपके पीछे पड़ जाएंगे कि उन्हें आपसे बात करनी है उन्हें एक मौका और देजिए वो इस बार एक गलती नहीं करेंगे ये चीज़े दिखाई दे रही है और वो बहुत स्ट चाहेंगे कि अगर उन्हें एक बार चांस मिले और अगर आप लोगों की बात हो तो वो कहीं भी किसी तरीके की गलतियां ना करें वो इस डिटर्मिनेशन से आप से मिलना चाहते हैं और देखिए मैजिक कार्ड आया है तो आप यूनिवर्स पे अगर आप बिलीफ करते हो तो मैं आपको बोल दूँ कि जो यूनिवर्स है वो आपके लिए मैजिक क्रियेट करना चाह रहे हैं वो चाह रहे हैं कि किसी ना किसी की ब्लेसिंग किसी ना किसी तरीके की ब्लेसिंग पॉजिटिविटी आपको घेर रखी है अगर आप उसे फील नहीं कर पा रहे हो तो ये आ फील नहीं कर रहे हो, पर यूनिवस जो है वो Blessings भी आपके तरह भेज रहे हैं और एक तरीके का Magic आपके तरह भेज रहे हैं Magic क्या होता है जब हमें یकीनी नहीं होता कि इस पल में ऐसा क्या हुआ कि सब कुछ बदल गया तो यूनिवर्स कह रहे हैं आप से कि आप अपनी जो होप है उसे खोईए नहीं अपनी होप पर विश्वास रखे क्योंकि यूनिवर्स की एंजिल्स की जो ब्लेसिंग है वो आपके साथ है और वो जरूर से अगर आप अपनी होप को मजबूत करते हैं स्ट्रॉंग करते हैं believe रखते हैं अपने angels पे तो angels आपके life में magic जरूर से create करेंगे और ऐसा magic आपके life में होगा कि आपको आपकी पलके जपकेंगी और आपकी life में सब कुछ अच्छा हो जाएगा universe message दे रहे हैं कि आप जरा सा patience रखे खुद पर भरुसा रखे खुद पर विश्वास रखे क्योंकि magic create होने के लिए आपका universe के साथ align होना बहुत ज़्यादा जरूरी है आप hope रखें इंतिजार कीजिए इंतिजार कीजिए और जो भी red flags दिखते हैं जैसे कि वो वापस आएंगे और वो आपसे बाते करेंगे तो अगर आपको ये दिखता है कि हाँ वो सही है उन्हें जब आप एक मौका और दोगे तो आपको ये ध्यान रखना होगा this could be the one ओके आपको ये ध्यान रखना होगा कि वो कितनी जो अपने बाते वो आपको बोलेंगे stay optimistic about your love life वो अपने जो बाते बोलेंगे उनका actions उसके साथ कितना match कर रहा है आप उन्हें forgive करोगे वो सही है पर आपको इस चीज का ध्यान रखना होगा कि वो जो बोल के आपके life में आएंगे वो चीजे वो करेंगे या नहीं करेंगे इस चीज का आपको ध्यान रखना है आपको positive रहना है क्योंकि universe जो है वो आपके साइड में है जो universe है उनकी blessings आपके साइड में है इसलिए आपको देखे romance की energy भी दिख रही है तो हो सकता है कि वो जो जब वो इस बार आएंगे तो वो जो बोलेंगे वो fulfill भी करेंगे abundance में आपके life में love है आपको अपने जो love life है उसको लेकर look for a sign देखे ये sign ही है आप ये reading देख रहे हो ये sign ही है ये universe आपको sign दे रहा है कि आप देखे reconciliation is must reconciliation होगा वो आएंगे पर आपको very soon बहुत जल्दी वो आएंगे पर आपको इस चीश का ध्यान रखना है कि आपको अपने love life को लेके positive रहना है देखे एक person से अगर आपकी नहीं बनी एक person ने आप से ठीक से निभाया नहीं तो ये उनकी गलती है आपकी कोई गलती आपको positive रहना होगा वो फिर से आएंगे आप से बात करेंगे पर आपको aware रहना होगा attentive रहना होगा कि वो जो बोलते हैं वही वो करते हैं या नहीं अगर वो वैसा नहीं करते हैं फिर भी आपको red flag दिख रहे हैं तो आपको decision लेना होगा think about yourself yourself और positive रहे अपने खुद पर believe कीजिए universe पर believe कीजिए कि वो आपके साथ है तो ये थी आज की reading अगर आपको ये reading पसंद आए तो प्लीज इसे like, share and subscribe कीजिएगा thank you so much जैश्री गनिश